नमस्कार सैनिकों, मैं हूं आपके साथ आपकी पत्रकार नैना शर्मा और आज सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को हैप्पी दिवाली विश करना चाहूँगी। देश के हर एक शख्स को, मेरे देश के हर एक जवान को, हर एक सैनिक को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। आप लोग बॉर्डर पे रहते हैं, हमारे लिए लड़ते हैं, इस पूरे देश के परिवारों के लिए लड़ते हैं, अपनी जान जोखिम में डालकर अब जाकर हम अपने घरों में दिवाली सुरक्षित तरह से मना पाते हैं। इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग हमारी सुरक्षा के लिए अपनी दिवाली कुर्बान कर देते हैं, हमारी खुशी के लिए आप हमेशा बॉर्डर पे रहते हैं, हमारी सुरक्षा के लिए आप हमेशा बॉर्डर पे रहते हैं। आपको भी आपके घर की याद तो आती होगी, लेकिन आप लोग सबसे पहले अपने देश के बारे में सोचते हैं, सबसे पहले अपने भारत के बारे में सोचते हैं। इस चीज़ के लिए मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और इसी चीज़ की वजह से हमारा पूरा भारत हमारे हर एक सैनिक को दिल से बहुत ज़्यादा सम्मान देता है। एक बार फिर से इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को हैप्पी दिवाली। वीडियो में मैं दिवाली के बारे में ही बात करने वाली हूँ, लेकिन ये खबर बहुत ज़्यादा दुखद है। जी हाँ, राजस्थान से एक सैनिक अपने घर आ रहे थे अपने परिवार वालों के साथ दिवाली मनाने, लेकिन रास्ते में ही उनका एक्सीडेंट हो गया और जब तक वो अस्पताल पहुंचे, डॉक्टर ने वहां पर उन्हें जाते ही डेड बोल दिया कि वो नहीं रहे हैं इस दुनिया में। तो वो तो छुट्टी लेकर अपने घर आ रहे थे, उस समय वो बाजार से अपने बच्चों के लिए, अपने घर के लिए सामान खरीद रहे थे दिवाली का, और अचानक से एक एक्सीडेंट में उनकी मौत हो गई। आपको बता देती कि हमारे ये जो जवान थे, इनका नाम था कन्हैया यादव और ये थे राजस्थान के जवान। जी हाँ, राजस्थान के जवान थे, वहाँ से अपने घर लौट रहे थे। मामला ये सामने आ रहा है कि ये स्कूटी पे आ रहे थे और सामने से एक कार ने इनको टक्कर मार दी और इनके सर पर बहुत गहरी चोट आई। पूरा खून से लथपथ वो हो चुके थे उस समय और मार्केट में मौजूद थे, तो आसपास के लोगों ने एम्बुलेंस बुलाकर उनको अस्पताल भेजा और अस्पताल जैसे ही वो पहुंचे तो वहां पर डॉक्टर ने उनको वहां जाते ही डेड घोषित कर दिया, यानी कि उनको बोल दिया गया कि अब ये इस दुनिया में नहीं रहे हैं। तो आप ये सोचिए कि जो जवान अपने घर दिवाली मनाने जा रहा था, उसके बच्चे, उसके पत्नी, उसके माँ-बाप कितने ज़्यादा खुश होंगे। लेकिन उनकी ये खुशी तो धनतेरस के दिन ही ख़त्म हो गई ना। वो अब कभी दिवाली मना पाएंगे कि क्योंकि जब जब दिवाली का समय आएगा तब माँ बाप को उनके बच्चे की, उनके पत्नी को उनके पति की याद सताएगी। उन्हें याद आएगा कि किस तरह से उनके पति जो थे, उनके किसी के बेटे थे, किसी के पति थे, वो घर आ रहे थे अपने परिवार के साथ दिवाली मनाने और रास्ते में उनके साथ कितना दर्दनाक हादसा हो गया जिस वजह से उनकी ऑन द स्पॉट डेथ हो गई।
हमारे वीर जवान सैनिक हमारे जो हैं वो देश की रक्षा करने के लिए हमेशा बॉर्डर पे तैनात रहते हैं। अभी भी यहाँ पर सब लोग दिवाली मना रहे होंगे, पूरा भारत दिवाली मना रहा होगा, लेकिन हमारे सैनिक, हमारे जवान बॉर्डर पे तैनात होंगे अभी भी हमारी सुरक्षा के लिए। हम उन्हीं की वजह से कोई भी त्यौहार हो, दिवाली हो, होली हो, रक्षाबंधन हो, कोई भी त्यौहार हो, हम खाली उनकी वजह से सही से मना पाते हैं, सेफ्टी के साथ मना पाते हैं। अब वहाँ पर वो अपनी नींद को ख़राब करके ड्यूटी देते, तभी हम यहाँ चैन की नींद सो पाते हैं। तो सैनिक हैं, तो जवान है, वो हम लोगों के लिए, हमारे देश के लिए कितनी कुर्बानियाँ देते हैं, ये हम सोच भी नहीं सकते हैं। हमें यहाँ बैठ के बहुत आसान लगती है वहाँ की चीज़ें, लेकिन अपने आप को उनकी जगह एक बार रख के देखिए। सालों सालों बाद अपने घर वालों से मिलना, त्योहारों के दिन अपने घर वालों के पास ना होना, इतना ज़्यादा दुख होता होगा इन इस चीज़ का, लेकिन फिर भी वो बॉर्डर पे तैनात रहते हैं हमारी सेफ्टी के लिए, पूरे भारत की सेफ्टी के लिए, पूरी भारत की सुरक्षा के लिए। के रेजिमेंट के कन्हैया यादव जो कि दिवाली के लिए अपने घर आ रहे थे स्कूटी पे बैठ के, उनका कितना दर्दनाक एक्सीडेंट हुआ ये मैंने आपको बताया। ऑन द स्पॉट उनकी डेथ हो गई और उनके परिवार की दिवाली तो धनतेरस पे ही ख़त्म हो गई। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में उस सैनिक के लिए, उस जवान के लिए ज़रूर कुछ लिखिएगा जो कि हमेशा बॉर्डर पे रहते हैं, जो कि हमेशा हमारे भारत के सुरक्षा के लिए हमेशा तैनात रहते हैं। उन सैनिकों के लिए कमेंट सेक्शन में कुछ ज़रूर लिखिएगा, ये लिखना बिल्कुल ना भूलें। और मैं हूं आपके साथ आपकी पत्रकार नैना शर्मा, फिर से मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।